नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या उत्तर प्रदेश की आने वाली भर्तियों में आयु में छूट मिल सकती है, खासकर लॉकडाउन की वजह से। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ रहे हैं कि भाई अभी लेखपाल की भर्ती आने वाली थी, वो नहीं आ रही है। सब इंस्पेक्टर की पुलिस में भर्ती थी, वो बहुत लंबे समय से सुन रहे हैं और अभी लॉकडाउन भी आ गया है, तो क्या किसी प्रकार का एज रिलैक्सेशन इसमें मिलने वाला है? दोस्तों, आपको पता होगा कि अभी कुछ दिनों पहले एक शासनादेश निकाला गया था और शासनादेश में कई लोगों ने उसे इस तरीके से इंटरप्रिटेट किया कि भर्ती नहीं आएगी, मगर दोस्तों वहाँ जो बात चल रही थी वो सिर्फ ये थी कि इसमें किसी प्रकार का सृजन नहीं किया जाएगा, मगर जो पुरानी भर्ती है उस पर रोक नहीं थी। अगर दोस्तों उस शासनादेश में ये लिखा हुआ होता कि भर्ती नहीं होगी, अगर दोस्तों वहाँ पर लिखा हुआ होता ना कि इस फाइनेंशियल ईयर में नई भर्तियाँ नहीं होंगी, तो इस केस में सभी भर्तियों में आपको एज रिलैक्सेशन मिल पाता, क्योंकि गवर्नमेंट खुद कह रही है कि इस समय पर हम लॉकडाउन की वजह से नहीं कर पा रहे हैं, है ना। मगर ऐसा तो हुआ नहीं, वहाँ पर तो ऐसी कोई बात ही नहीं की गई है, वहाँ सिर्फ सृजन की बात की गई है। तो चाहे कोई भी भर्ती हो, चाहे वो लेखपाल की भर्ती हो या फिर सब इंस्पेक्टर की दरोगा भर्ती हो, इसमें आपको एज का रिलैक्सेशन तो नहीं मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऑफिशियली अभी तक ये नहीं कहा है कि हम भर्ती नहीं निकालेंगे। और वैसे भी आपको पता है कि कितनी भर्ती आ रही है इस समय पर, है ना। ऐसे अधियाचन तो आयोगों के पास पहुंचते रहते हैं, मगर तभी से दोस्तों एज काउंट होगी जब आपका विज्ञापन निकल आएगा। मगर दोस्तों एक परीक्षा ऐसी है जिसमें कि आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनकी एज जो है वो बिल्कुल क्रॉस होने वाली है जो भी नोटिफिकेशन में मांगी जाती है। वैसे तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की अगर जितनी भी Government Job है, अधिकांश में आप देखेंगे 40 साल का क्राइटेरिया है, तो मुझे लगता है कि 40 साल भी कम नहीं होता, मगर जो अभ्यर्थी बिल्कुल ही इस जगह पर हों जिन्होंने बाद में तैयारी करना शुरू की हो, तो दोस्तों जो चकबंदी अधिकारी, जो चकबंदी लेखपाल, जो चकबंदी लेखपाल की जो भर्ती है वो क्योंकि पुरानी भर्ती है, उसके कई लोगों ने फॉर्म भरे गए थे, तो वो जब रिवाइज्ड होके आएगा वो वाला नोटिफिकेशन, तो उसमें जो है आपको एज जो काउंट होगी वो उसी समय से होगी जब वो नोटिफिकेशन निकाला गया था। तो एकमात्र यही एक भर्ती ऐसी है जिसमें कि आपको एज वहाँ से काउंट होगी, और जो भी नई भर्ती निकलेंगी उसमें जो एज का क्राइटेरिया रहेगा दोस्तों वो वही रहेगा जब से वो नोटिफिकेशन निकाला जाएगा। तो दोस्तों जो आपने पुरानी परीक्षाएं भर रखी हों, चाहे वो आर ओ ए आर ओ की हो, जूनियर असिस्टेंट की हो, लोअर पी सी एस की हो, उनकी तैयारी में आप ज़्यादा व्यस्त रहें वनस्पत आने वाली भर्तियों की प्रतीक्षा करने से। और जैसे ही चकबंदी लेखपाल की भर्ती आएगी उसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं दोस्तों, क्योंकि उसमें तो ओबीसी के पद शून्य दिखा रखे थे और उसे संशोधित करके जल्दी ही निकाला जाएगा, ठीक है। तो और दोस्तों जो हमारा मॉक टेस्ट की सीरीज़ है वो चल रही है रात को 11 बजे मंडे टू सैटरडे, आप उसका भी हिस्सा बन सकते हैं। और दोस्तों यदि आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।